JSSC को JSSC CGL के छात्रों के लिए एक और नोटिस जारी करना पड़ा। जैसे कि आपको पता है, कल शाम को JSSC की तरफ से JSSC CGL के छात्रों के लिए एक नोटिस जारी किया गया था, जिसमें बोला गया था सभी वैध उम्मीदवारों से फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने बोला गया था। लेकिन झारखंड के कुछ महानुभाव लोगों ने इस नोटिस का अलग अर्थ समझा के झारखंड के छात्रों को दिग्भ्रमित कर दिया। कुछ महानुभाव लोगों का कहना था कि मात्र एक सौ छिहत्तर लोगों को ही फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, लेकिन JSSC ने साफ-साफ लिखा था कि आपको सभी जो जिसका फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुआ है उनको फोटो और सिग्नेचर फिर से अपलोड करना है। इसके इसी के संबंध में JSSC ने पुनः एक बार फिर से नोटिस जारी किया है। इसको आप समझ लीजिए, नहीं तो आप पछताओगे बाद में। देख सकते हैं, यह सूचना JSSC की तरफ से सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस को जारी की गई है कि सोशल मीडिया में यह सूचना प्रसारित की जा रही है कि विषयगत परीक्षा अंतर्गत आवश्यक सूचना संख्या चौदह के आलोक में आयोग द्वारा पूर्व में पुनर्बहाल किए गए मात्र एक सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों द्वारा ही अपडेटेड फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड किया जाना है। ये सोशल मीडिया में यह सूचना फैला रहा है कुछ महानुभाव लोग कि एक सौ छिहत्तर लोगों को जो फिर से बहाल किए थे कि इनको इन्हीं को केवल अपलोड करना है, लेकिन JSSC ने साफ-साफ उसी नोटिस में मेंशन कर रहा था कि इस संबंध में स्पष्ट किया जाता है कि उक्त विज्ञापन के सभी वैध आवेदक जिनकी अभ्यर्थिता रद्द नहीं की गई है, उनका कहना है कि जिनका आवेदन रिजेक्ट नहीं किया गया है उन सभी को लेटेस्ट फोटो और सिग्नेचर अपलोड किया जाना अनिवार्य है। इसके नियमित संबंधित सभी अभ्यर्थियों को एसएमएस ईमेल के माध्यम से भी सूचित किया जा रहा है। तो आपको ईमेल और एसएमएस भी आज आ रहा होगा कुछ को, और नहीं मिला है तो दो चार दिन में आना शुरू हो जाएगा। तो झारखंड में कुछ ऐसे छात्र भी हैं जो गलत अर्थ निकाल के बता देते हैं, जबकि ये मैंने आपको साफ-साफ बताया था कि इसमें साफ-साफ नोटिस में लिखा गया है सभी वैध आवेदक से बोला गया था, तो इसका यही अर्थ होता है ना कि सभी वैध केवल एक सौ छिहत्तर। इसमें साफ-साफ लिखा था सभी वैध आवेदक एवं फिर से विज्ञापन ये सूचना तेरह के तहत बहाल किए गए एक सौ छिहत्तर उनको भी करना है, तो वही अर्थ था, लेकिन अर्थ का अनर्थ कर देता है। इसलिए JSSC को फिर से एक क्लैरिफिकेशन देना हुआ कि इसका सही सीधा अर्थ है कि जितने भी JSSC ने के छात्र हैं उन्होंने JSSC CGL के लिए अप्लाई किया, इनका फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुआ है, उनको पुनः फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो और सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है, इसके लिए आपको JSSC के ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है, वहाँ पे आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल डालना है। वहाँ पे आपको ओटीपी मिलेगा, ओटीपी डाल के आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको पुनः लॉगिन करना होगा। वहाँ पे उसके बाद आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। सिर्फ फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं, बाकी के डिटेल में कुछ अपलोड कुछ एडिट नहीं होगा। तो आपको सारा भ्रम दूर हो जाना चाहिए। इसके बाद जैसे कि आपको शाम को ही हम बता दिए थे कि सभी को करना है, लेकिन कुछ महानुभाव हैं जो कि अर्थ का अनर्थ निकाल लेते हैं।